रास्ता हमारे सामने सब कुछ का था, हमारे सामने हार का भी रास्ता था तो जीत का भी रास्ता था। तऽ विज्ञान लऽ कऽ पढ़बै केना भऽ सकत? बहुत बहुत खर्चा लगै छै एहिमे, किताब महग महग अबै छै, कोचिंग जाय पड़ै छै, दिल्ली पटना कतऽसँ करब अहाँ सब? की पता भरि दिन तऽ लड़के सब सङ्गे रहै छै, रातिोमे तऽ लड़के सब सङ्गे अबै छै। सिविल सर्विसेज की तैयारी जो होती है एक लॉन्ग टर्म की तैयारी होती है, हर डे आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो। मैं Shipra Jha Darbhanga से, वर्तमान में मैं सहायक आयुक्त राज्य कर मुजफ्फरपुर में वाणिज्य कर विभाग Bihar सरकार में पदस्थापित हूँ। लेकिन इससे पहले यह Darbhanga शहर मुझे आकाशवाणी Darbhanga की उद्घोषिका, इसके अलावा लोकगीत गायिका, लोक नर्तकी की ट्रेनर के तौर पर जानता है। आज मैं अपनी कहानी इस जोश टॉक के मंच पर लेकर के प्रस्तुत हुई हूँ। शुरुआत करती हूँ बचपन से कि भाव अभाव ये सब मन की चीज़ें हैं। हमारे पास क्या कमी है, हमारे पास क्या चीज़ अवेलेबल है, ये सब हमारी मानसिक स्थिति से ही दर्शाता है। बहुत ही निम्न मध्यम वर्गीय परिवार से बिलोंग करती हूँ। मेरे पिता की स्थायी नौकरी नहीं थी, इसीलिए कोई अस्थायी आमदनी मेरे घर में अवेलेबल नहीं थी। मैं तीन भाई बहन, शुरुआत में तो संयुक्त परिवार थे, बाद में जैसे जैसे रोजगार की तलाश में लोग आगे जाते गए और मेरा संयुक्त परिवार एकल परिवार में सिमटता चला गया। तो शुरुआत से ही मैंने देखा कि कि मैंने अपने घर में क्लास टेंथ तक बिजली नहीं देखा। मेरे घर में बिजली अवेलेबल नहीं थी। हर महीने आप बिजली का किराया दे सके, बिजली का बिल भर सके, लोड बढ़ता जाएगा, इसके लिए पापा ने कभी लगवाया ही नहीं कि नहीं जब तक मेरे पास वैसा हो नहीं पाएगा कि मैं हर महीने बिजली बिल भर पाऊँगा, इसलिए लगा नहीं। तो लैंप के मैंने डिफरेंट सारे मॉडल मुझे अब तक याद हैं। बारिश में हर कोना कैसे टपकता है, कैसे टप टप की बूंदें आती हैं और घर का एक एक बर्तन कैसे उस बूंदों को कलेक्ट करता है, ये आवाज़ें अब तक कानों में गूंजती हैं। लेकिन तब भी ये भावना नहीं आई कि हम बहुत गरीब हैं या हमारे पास रिसोर्सेज नहीं हैं, क्योंकि हमें वैसी परवरिश दी गई। हमारे हाथों में उस समय भी प्रेमचंद की किताबें थीं, फणीश्वर नाथ रेणु की किताबें थीं और मुझे लगता था कि पूरा भारत, पूरा देश, उसकी आधी आबादी ऐसी ही चीज़ों से तो जूझ रही हैं, ऐसी समस्याओं से तो जूझ रही हैं। जब हम लैंप में पढ़ाई करते थे तो मेरे दादा दादी स्टोरी सुनाया करते थे कि वो जो राष्ट्रपति थे वो तो सड़क के किनारे स्ट्रीट लैंप में पढ़ा करते थे, तुम्हारे पास तो लैंप अवेलेबल है, तुम्हारे पास तो पुरानी किताबें अवेलेबल हैं। तो ये जो चीज़ें मेरे दिमाग में भरी गई, हम भाई बहनों के दिमाग में, तो इससे कभी ये नहीं लगा कि हमारे में गर, ये गरीबी है, ये कमी है, इसलिए हम आगे नहीं कर पा रहे हैं। हमें ये लगा कि जो चीज़ें हमारे पास अवेलेबल हैं हम उसमें भी अचीव कर पा रहे हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि ये जो अभाव की जो फीलिंग होती है ना कि हमारे पास क्या है नहीं है, ये सब हमारी मानसिक चीज़ें हैं। रास्ता हमारे सामने सब कुछ का था, हमारे सामने हार का भी रास्ता था तो जीत का भी रास्ता था। अब हमें ये देखना था कि हम अवसर का रास्ता तलाशते हैं या एक्सक्यूजेस के। अगर हम एक्सक्यूजेस ढूंढने लगते तब तो ढेर सारे एक्सक्यूजेस थे, लेकिन हमें अवसर का रास्ता तलाशना था, इसलिए जोर शोर से हमने पढ़ाई शुरू कर दी।
ठीक है कि हम साल में कभी नए कपड़े नहीं पहन पाते थे, हम शादी के फंक्शंस भी अटेंड करते थे तो स्कूली जूते में ही अटेंड करते थे, लेकिन तब भी हम बड़े फ़क्र से, बड़े ही जोश से इसलिए जाते थे क्योंकि हमारे हाथ में फर्स्ट डिवीज़न का सर्टिफिकेट होता था, गले में ढेर सारे मेडल होते थे, शील्ड होते थे। मेरे फादर ने हमें डिफरेंट डिफरेंट जॉनर में आगे प्रस्तुत किया, कहा कि ठीक है, गाना गाती हो तो गाने की ट्रेनिंग लो, डांस करती हो तो डांस की ट्रेनिंग लो, एक्टिंग करती हो तो एक्टिंग में भी पार्टिसिपेट करो। तो लोग ताना देते थे कि अरे ये तो बनाए जा रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि master of all trade jack of none. कोई एक चीज़ में अभी भी हम लोग देखते हैं ना कि बहुत सारे पेरेंट्स पढ़ाई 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 उसी चीज़ में लगते हैं कि डेविएट ना हो, लेकिन हम लोगों ने डिफरेंट सारे फॉर्म में अपनी एनर्जी को इन्वेस्ट किया, बहुत सारी जगहों पर पहचान बनाई। लोकगीत के तौर पर बात करूं तो मैंने बिहार राज्य स्तर पर एक प्रतिस्पर्धा हुई थी लोकगीत की, उसमें मुझे राज्य स्तर में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ था। लेकिन वो एक मेरा शौक था, मुझे उसे करियर के तौर पर आगे नहीं बनाना था। फिर मैं आगे बढ़ती चली गई। जब मैं हाई स्कूल में आई तब किताबों की अगर बात हुई, उस समय तो लाइब्रेरी इतनी रिच नहीं हुआ करती थी, तो हमारे टीचर्स हमें प्यार से बुलाती थी और वो कहती थी कि, कि नहीं हमारे पास किताबें उनको आप ले जाइए। इसलिए नहीं दे रहे हैं कि तो यू कांट अफोर्ड इट, इसलिए दे रहे हैं कि एक सही हाथ में जा रहा है और जब कल को तुम एक बेहतर बन जाना, उस लायक बन जाना, तो इन सारी किताब तुम भी उस लायक बन जाओ कि दस लोगों को ऐसी किताबें तुम गिफ्ट कर पाओ ताकि वो भी अच्छे से पढ़ाई कर सकें। अब और आगे आई, एलेवन ट्वेल्थ की बात आई। अब तक तो जो पापा दे रहे थे हम लोग उसमें पूर्ति हमारी हो रही थी, लेकिन साइंस स्ट्रीम हमने लिया। बहुत सारे रिलेटिव ने सामने आकर के कहा कि अरे विज्ञान लऽ के पढ़बै यहाँ, मैं दरभंगा से हूँ, यहाँ पे लोग मैथिली बोलते हैं, तऽ विज्ञान लऽ के पढ़बै केना भऽ सकत, बहुत बहुत खर्चा लगै छै एहिमे, किताब महग महग अबै छै, कोचिंग जाय पड़ै छै, दिल्ली पटना कतऽसँ करब अहाँ सब। बोले कि नहीं नहीं पढ़ि लेबै। तो यहाँ का एक बहुत ही प्रतिष्ठित कॉलेज है सीएम साइंस कॉलेज, वहाँ पर मेरा एडमिशन हुआ। वहाँ की लाइब्रेरी काफ़ी रिच थी, तो इसीलिए मुझे खास ऐसी दिक्कत नहीं हुई किताबों को लेकर के। लेकिन हाँ, अब तक जो मैं सेल्फ स्टडी से पढ़ाई कर पा रही थी तो मुझे वाकई लगा कि नहीं, मुझे अब ट्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी, कोचिंग की ज़रूरत पड़ेगी। तो फिर मैंने ट्यूशन्स के लिए जाना शुरू किया। फ़ी उस समय भी थी अच्छी खासी, लेकिन संजोग से जो टीचर्स थे उस समय वो मेरे पापा के स्कूल के जूनियर्स थे। उन्होंने उस संबंध को ध्यान रखा, उसे जगह दी और मुझे मात्र गुरु दक्षिणा के तौर पर अभी भी याद है कि 101 रुपया शायद कुछ लिया था और उन्होंने मुझे फिजिक्स भी पढ़ाया, केमिस्ट्री पढ़ाया, बायो पढ़ाया, मैथ्स पढ़ाया और उन चारों टीचर्स की मैं अब तक शुक्रगुजार हूँ। ट्वेल्थ में आने के बाद आकाशवाणी दरभंगा में एक वैकेंसी आई युवाणी के तौर पर, युवाणी कलाकार की डिमांड की गई। हम दो बहनें, हम दोनों बहनों ने वहाँ पे अप्लाई किया, हमारा ऑडिशन में सिलेक्शन भी हो गया और वहाँ से हम चयनित हो गए। वो फुल टाइम एक जॉब नहीं था, वो एक दो घंटे तीन घंटे का हमारा कार्यक्रम हुआ करता था, लेकिन उसने मुझे, आकाशवाणी ने इतना स्थायित्व प्रदान किया कि मुझे उतनी आमदनी होने लग गई ताकि मैं अपनी पढ़ाई के खर्च को भी, अपने कोचिंग के खर्च को भी, किताबों के खर्च को भी, जो मेडिकल वगैरह में जो फॉर्म भरने में खर्च होते थे वो सारे खर्च मेरे निकलने शुरू हो गए।
अब यहाँ पर एक बात आई जो पापा ने उस समय कहा था, उस समय तो मेरा मुझे बड़ा चुभता था, लेकिन अब मुझे लगता है कि ये बहुत सही चीज़ थी। उन्होंने कहा था passion is different thing, hobby is different thing, आप दोनों को मिक्सअप मत करो। हॉबी आपका होता है कि आप जब थक जाते हो ना कोई काम से, आप डेली रूटीन से, तब आप हॉबी में इन्वॉल्व होते हो कि चलो गार्डनिंग कर लेते हैं, चलो गाना गा लेते हैं, चलो ये गेम खेल लेते हैं, लेकिन that is not your passion. आप उसको बस एकदम दिमाग को एग्जॉस्ट ना हो इसके लिए आप कर रहे हो। लॉन्ग टर्म में आपको कौन सा काम पसंद है, आपको लॉन्ग टर्म के लिए आप फ्यूचर में क्या देखना पसंद करते हो, आप उसको दिमाग में सेट रखो। हुआ यूँ था कि जैसा मैंने पहले ही कहा कि हाँ, एक पैसे का अभाव तो होता ही था। जो अब हम लोग लोकगीत में सेलेक्ट हो गए तो दरभंगा में हमें ढेर सारे प्रपोजल्स आने शुरू हो गए स्टेज शो के, कि हम यहाँ पर जाके गा लेते हैं, इस शोज़ में जाके परफॉर्म कर लेते हैं, पैसे ढेर सारे मिलेंगे। तो हम दोनों बहनों को लगा कि अरे दो चार हम शोज़ कर लेंगे, ये कर लेंगे, तब तो कोई ज़रूरत हमें रही नहीं जाएगी, आराम से पढ़ाई कर लेंगे। लेकिन उस समय पापा ने बिल्कुल सख्ती से मना कर दिया कि तुम गाना जानती थी इसलिए मैंने गाने की ट्रेनिंग दिलवाई, तुमने उसको अचीव किया, लेकिन ये तुम्हारा करियर नहीं है, क्या तुम इसमें आगे खुद को देखती हो तो नहीं। तो जब तुम खुद को आगे देखती नहीं हो तब इसमें बहुत ज़्यादा टाइम मत दो, क्योंकि एक बार जब पैसे आने शुरू हो जाएंगे ना तो शुरू में तो आप पार्ट टाइम के तौर पर लोगे, लेकिन धीरे धीरे वो आपको मेन स्ट्रीम से डेविएट कर देगा। और उन्होंने सीधे सीधे हमें उस चीज़ से कट कर दिया कि नहीं, कोई पैसे लेकर के कोई स्टेज शो नहीं किए जाएंगे। फिर आकाशवाणी दरभंगा में मैंने फिर से लोकगीत का ऑडिशन दिया, वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ। उन्होंने कहा ये एक रेप्यूटेड संस्था है, आप यहाँ पर आइए, एक कलाकार के तौर पर आपको सम्मान भी मिलेगा, उसके जो रिन्यूमरेशन होते हैं वो भी मिलेंगे, लेकिन आपको इसको आमदनी का जरिया नहीं बनाना है, ताकि जो आपका मेन स्ट्रीम है वो डेविएट ना हो। उस समय मुझे लगता था कि मुझे एयरफोर्स जाना है, एयरफोर्स जाने की मेरी दिली तमन्ना थी। मेरे छोटे वाले अंकल उसी में पोस्टेड थे और मैंने देखा था कि वो बहुत, मुझे वर्दी, मुझे यूनिफॉर्म शुरू से अट्रैक्ट करता था, तो मुझे लगा कि मुझे भी उसमें ज्वाइन करना चाहिए। दो बार मैं गई भी एसएसबी इंटरव्यू बोर्ड में जा करके, लेकिन मैं सेलेक्ट नहीं हो पाई। मेरे फादर नेतरहाट आवासीय विद्यालय के प्रोडक्ट थे, वहाँ के 95% लोग सिविल सर्विसेज ही अटैम्प्ट करते हैं। तो शुरुआत से ही वो मुझ पर लगे थे कि तुम लोग सिविल सर्विसेज की तैयारी करो। शुरू में तो मैंने ध्यान दिया नहीं, एयरफोर्स की ओर बढ़ती रही। जब एयरफोर्स में नहीं दोबारा हुआ तो फिर मैं एकेडमिक्स में ही खुद को मैंने आगे बढ़ा लिया। और मैं पहले यहाँ से ग्रेजुएशन, बॉटनी से ग्रेजुएशन, उसके बाद एमएससी, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट और ये पीएचडी। जब मैं पीएचडी करने लग गई तब मुझे लगा कि नहीं, यहाँ पे भी रफ्तार जो है वो और आगे है, मतलब रास्ता इतना आगे बढ़ता चला जा रहा है, ढेर वैकेंसीज़ नहीं आ रही हैं, लेक्चरशिप की वैकेंसीज़ नहीं आ रही है, और कितना करना है। मेरा भाई, छोटा भाई, वो बीटेक की पढ़ाई के लिए बाहर चला गया था, तो अब मेरे ऊपर थोड़ा सा फिनेंशियल लोड बढ़ने लग गया था कि मुझे कुछ ऐसी अर्निंग करनी थी कि मैं उसको भी दे पाऊँ, घर में खुद को भी देख पाऊँ, सब कुछ। तो ऐसे में मुझे लगा कि नहीं, अब मुझे कोई अस्थायित्व वाली जॉब चाहिए जो मेरा करियर भी बने और मेरे घर की स्थिति भी बेहतर हो।
Bpsc की वैकेंसीज बहुत सालों से नहीं आ रही थी, लेकिन उस साल 2012 की मैं बात कर रही हूँ, 12-13 की बात कर रही हूँ, तो Bpsc की वैकेंसीज आई। मैंने शहर में ही यहाँ पर एक कोचिंग है, वहाँ पर मैंने एडमिशन लिया। एडमिशन के लिए मैं पहले नहीं गई थी, मैं छोटी बहन को लेकर के गई थी। वहाँ के शिक्षक ने कहा कि तुम भी क्यों नहीं साथ में ज्वाइन कर लेती हो। मैंने साथ में ज्वाइन किया, चार महीने में ही पीटी के एग्ज़ाम्स हो गए, मैंने पीटी का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया। मेंस के लिए मैंने तैयारी शुरू की, फिर उसके बाद इंटरव्यू, मेरा फर्स्ट attempt में ही सिलेक्शन हो गया। अब यहाँ पर हम ये कह सकते हैं, मुझे ऐसा लगा कि शायद मैंने स्ट्रगल ना किया हो कि मैंने तो फर्स्ट attempt में आ गई, मैंने ये कर लिया, लेकिन नहीं, सिविल सर्विसेज की तैयारी जो होती है एक लॉन्ग टर्म की तैयारी होती है। हर डे आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, हर डे आपको लगता है कि यहाँ पर तो लाखों लोगों की भीड़ है, ये लोग तो सालों से मेहनत करते आ रहे हैं, दिल्ली से तैयारी करके आ रहे हैं, दिल्ली नहीं तो सही पटना से तैयारी करके आ रहे हैं, मैं Darbhanga से, क्या मैं उन, उनसे आगे बढ़ पाऊँगी? तो ये सब निराशावादी सोच जो है कभी-कभी हावी तो होती थी, लेकिन मेरे साथ एक प्लस पॉइंट क्या था कि मैंने अलग-अलग ऑप्शंस भी अपने लिए खोल रखे थे। एक तरफ मैं पीएचडी कर रही थी तो मुझे लग रहा था कि लेक्चररशिप मेरा एक तरफ सेफ है, ये ना सही तो लेक्चररशिप सही, कुछ ना सही तो आकाशवाणी में ही मैं आगे के लिए मैं फिर से चली जाऊंगी, मैं उसमें परमानेंट के लिए मैं उसमें ट्राई करने लग जाऊंगी, और कुछ नहीं सही तो फिर लोकगीत तो है ही, फिर मैं वापस से मैं आर्ट के लाइन में आ जाऊंगी। तो ये चीज़ जो भी सिविल सर्विस के एस्पायरेंट हैं, ये उनके लिए मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जब आप सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं तो ये एक चूँकि लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, इसलिए एक बैकअप प्लान आपके पास ज़रूर होना चाहिए। ये नहीं कि हमने ग्रेजुएशन किया उसके बाद से चार साल लगे जा रहे हैं, पाँच साल लगे जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, इंटरव्यू में जा कर के सेलेक्ट हो रहे हैं और लास्ट में लगता है कि, कि अब हम क्या करें, सिलेक्शन नहीं होगा। तो खास करके यूपीएससी माइंडसेट वालों के साथ ये होता है। तो वहाँ पर मुझे खुद को एक लर्निंग मिली कि हमें असफलता को भी एक्सेप्ट करना है। जैसे मैंने अपने एयरफोर्स के असफलता को एक्सेप्ट किया कि ठीक है वो मेरा ड्रीम था, लेकिन मैं दो बार गई और दो बार के बाद भी मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो यहाँ पर मुझे एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मैं अब आगे उसमें एनर्जी वेस्ट ना करूँ, शायद वो मेरे लिए फील्ड वो ना बना हो, तो अब मैं Bpsc के लिए ट्राई कर रही हूँ। तो खुद को डिफरेंट डिफरेंट जॉनर के लिए आपको तैयार करना पड़ता है। हम लोग बस एक फील्ड के लिए, वो शुरुआत वाला ज़माना गया कि आपको अपने लक्ष्य पर केंद्रित रहना है, लक्ष्य पर केंद्रित रहना है। जैसे मैं पीटी के टाइम में थी कि अब मुझे पीटी की तैयारी करनी है तो मुझे सिर्फ उसकी तैयारी करनी है, लेकिन ये नहीं था कि अब मुझे Bpsc करना है तो सिर्फ Bpsc ही करना है। हो सकता है कि अगर दो attempt में मेरा Bpsc सिलेक्शन नहीं होता तो मैं लेक्चररशिप की तरफ आ गई होती। तो ये सारी चीज़ें, और उसके बाद जब मेरा सिलेक्शन हो गया तो मुझे लगा कि मैं सब कुछ मैंने अचीव कर लिया है, मेरा करियर पूरा मेरा सेट हो गया है, ये सब नहीं। स्ट्रगल नेवर एंड, आपका स्ट्रगल कभी ख़त्म नहीं होता। जब वहाँ पर आते हैं तो आपको लगता है कि और पाने की ललक है और आगे है। परिवार की तरफ से जो है आपको ढेर सारे एक्सपेक्टेशन बढ़ने लगते हैं।
एक लड़की के लिए कोई भी चीज़ सीधे पढ़ाई करना, तैयारी करना, करियर पा लेना, जितना कहने में भी मैंने दो तीन मिनट की स्टोरी सुनाई, जितना आसान लगता है उतना होता नहीं है। हम लोग बहुत सारे बर्डन को लेकर के चलते हैं, आगे चलते हैं। लेकिन एक लाइन है कि आपका दिमाग गोदाम नहीं है, अपने दिमाग गार्डन बनाइए, क्यारी बनाइए, फुलवाड़ी बनाइए, उन्हीं चीज़ों को आप पिक कीजिए जो आपके लिए बेहतर है। जब मैं आगे बढ़ रही थी, जब मैं क्लास एट्थ में थी, टेंथ में थी, तो जो मेरे हम उम्र भाई थे उनके लिए घर में लोग बात करते थे कि इसको आगे कैसे पढ़ाएं, इसको दिल्ली भेजते हैं, इसको अच्छे कोचिंग में, इसको फलाने प्राइवेट स्कूल में एडमिशन दिलाते हैं। और वहीं टेंथ में होने के लिए मेरे पास उसी समय रिश्ते के प्रपोजल्स लोगों ने लाने शुरू कर दिए कि ओतऽसँ एकरा हाँ ई बहुत लड़का नीक छै, ओतऽ बियाह करा दै छियै, ओतऽ ई करा दै छियै, ई आई ए एस लड़का छै, ई कभी उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा कि आपकी बेटी भी आई ए एस बन सकती है, आपकी बेटी भी पी सी एस बन सकती है। ये हमारे यहाँ एक ये है, ऑटोमेटिकली है कि लड़कियों को इन चीज़ों को फेस करना है। सौ में से नब्बे लड़कियाँ फेस करती हैं। I am not new, मैंने मैं कोई अकेली नहीं हूँ जो इन चीज़ों को लेकर के आगे बढ़ रही हूँ। फिर ये आगे होते गया, फिर मैंने उन चीज़ों को इग्नोर करना सीखा। मेरे पास हाँ एक सबल पक्ष ज़रूर है और ज़रूर था कि मेरे पेरेंट्स मेरे साथ थे। जब आपके माता पिता आपके साथ होते हैं, आपके सपनों में साथ होते हैं, तो आप आधी लड़ाई ऐसे ही जीत लेते हैं। आप सब कुछ उन पे छोड़ देते हैं कि ठीक है ठीक है, शादी का प्रपोजल है, आप उनसे जाकर के बात करिए, करवा दीजिए। वो खुद ही रिजेक्ट कर देंगे कि नहीं मेरी बेटी पढ़ लेगी। तो हाँ देखै छियै कते आई ए एस बनै छथिन, पी एस बनै छै, वो अभी तक मेरे कानों में डायलॉग गूंज रहा है कि कितने पढ़थिन पता नहीं। कुछ लोग कहते थे कितना भी पढ़िएगा बेलना तो रोटी ही है, क्यों इस लाइन में आप लोग आ रहे हैं, हो गया शादी के बाद भी पढ़िएगा। अब उनको मैं क्या बोलूं कि मुझे पढ़ाने के लिए मैं छः बजे कोचिंग जा पाऊँ, इसके लिए मेरी माँ पाँच बजे सुबह उठती हैं, वो मुझे चाय बना करके देती है, मेरा नाश्ता मुझे तैयार मिलता है। ये एफर्ट है, मेरा एफर्ट तो सामने दिखता है, मेरे माता पिता का एफर्ट मेरे सामने नहीं दिख पाता, लोगों को नहीं दिख पाता। तो अब आप शादी करवा करके भेज दोगे तो वहाँ पर क्या। और शादी शादी बहुत ब्यूटीफुल चीज़ है, बहुत खूबसूरत चीज़ है, हमारे जीवन का अंग है। लेकिन इन लोगों के तानों से ऐसा लगता है कि शादी ही जीवन है, इसके अलावा कोई जीवन ही नहीं है। एक पल के लिए आपको इस वर्ड से खीज होने लगती है कि क्या है, क्या है, क्यों शादी, हर वक्त क्यों शादी, ठीक है आप सेट हो जाएं। तो ये चीज़ है, ये हम लोग सब लोग फेस करते हैं, लेकिन इसको ज़्यादा दिमाग पर नहीं चढ़ाना था, हल्के में लेकर के, हल्के में लेकर के। ठीक है, लोग अगर बोल रहे हैं तो लोगों के पास मैंने जाना बंद कर दिया। मेरे अपने घर में मैंने मेरे बहुत क्लोज रिलेटिव लोगों की शादी हुई, जनेऊ हुए, ये हुए, वो हुए, हम लोगों ने सीधे तौर पर जाना शुरू कर दिया। ना जाएंगे, ना सुनेंगे, ना तनाव हो, होगा और ना वहाँ पर से हम डिप्रेशन में लौट लौट करके आएंगे। तो ये सब चीज़ें हैं फेस करते हैं। इसके अलावा जो हमने हम लोगों ने, मैंने और मेरी बहन ने जो दूसरी चीज़ फेस की वो ये था कि एक सामाजिक असुरक्षा। हम लोग देख रहे हैं कि आज के डेट में महिला सुरक्षा कितनी इम्पॉर्टेंट हो गई है। हम लोग हर समय घर से चल रहे हैं, कोचिंग तक जा रहे हैं, सुरक्षित पहुंचेंगे कि नहीं, ये आज के समय में थोड़ा प्रश्न हो गया है। लड़कों लोगों के ताने, छींटाकशी, रोड साइड कमेंट, इसके लिए तो हम लोग शायद यूज टू हो गए हैं। हमारे कान के आगे एक ऐसे ही मेम्ब्रेन बन जाता है कि कौन से डायलॉग को अंदर आने देना है, किसको नहीं आने देना है।
तो इस चीज़ के लिए तो अनजाने लोगों के तो छींटाकशी चलो हम इग्नोर भी कर दें, लेकिन जब अपने लोग आपको कमेंट करने लग जाएं तो उसको टॉलरेट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। जब मैं आकाशवाणी में थी तो मेरे साथ बहुत कम लड़कियां, आज के डेट में कुछ कुछ लड़कियों की संख्या बढ़ गई है, ज़्यादातर लड़कों के साथ आपको काम करना पड़ता है, लड़कों के साथ आपको टीम में बाहर जाना पड़ जाता है और ऐसे में आपका सीधे सीधे तौर पर कैरेक्टर एसेसिनेशन हो जाता है कि की पता भरि दिन तो लड़के सब संगे रहै छै, रातिों में तो लड़के सब संगे अबै छै। तो ऐसे में खुद को मजबूत बनाए रखना और घर में जो अपना विश्वास है उसको मेंटेन किए रखना लड़कियों के लिए खासा चैलेंजिंग जॉब होता है, जिसको मैंने भी फील किया। रात में कोचिंग होता था और ग्यारह से ग्यारह बजे, कभी-कभी रात के ग्यारह बज जाते थे और उस समय मैं आती थी। घर में कोई अपना वाहन नहीं था, ना स्कूटी ना बाइक, ऑटो से मैं आती थी। तो उस चीज़ को भी मैंने फेस किया। लोग किस तरह से आपको देखते हैं जब आप रात को बाहर, रात को लेट से घर आते हो। ये हालांकि वही लोग हैं जब मैंने एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया, आह बड्ड मेहनत करै छलै, राति राति भरि पढ़ि कऽ अबै छलैए। अब वो मेरी पढ़ाई हो गई, लेकिन जब मेरी तैयारी का टाइम था तो वही क्वेश्चन बनाते थे कि पढ़िए के आबि रहल छै, होटल से आबि रहल हेतै, रेस्टोरेंट से, सिनेमा देख के आबि रहल हेतै, ये सब चीज़ें। लेकिन हाँ, जीवन में सब कुछ नेगेटिव नहीं होता है। जब आप बिल्कुल पैशनेट होते हो, अपने कैरियर के लिए ओरिएंटेड होते हो, तो बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें भी आपके साथ होती हैं, अच्छे अच्छे लोग भी आपको कोऑपरेट करते हैं, जो भी मेरे साथ हुआ। जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि मेरे टीचर्स ने किस तरह से मुझे किताबें दी, उसी तरह से मुझे तैयारी में भी बहुत सारे लोगों का साथ मिला। मेरे दोस्त मुझे बहुत अच्छे मिले, मेरे सीनियर्स मुझे बहुत अच्छे मिले। एक बड़ा खूबसूरत सा वाक़या मेरे साथ ये हुआ कि मैं कोचिंग से जब आती थी, लहरिया सराय है, वहाँ से मेरा घर थोड़ा सा दूर पड़ता है, रात को अंधेरा हो जाता था। तो जब मैं वहाँ से ऑटो से उतरती थी तो एक आंटी हैं, उनका एक कचरी मूढ़ी का दुकान हुआ करता था, तो वो मुझे हर रोज़ देखती थी। एक दिन मैंने देखा कि वो रात को अकेले ऐसे ही बैठी हुई, मैंने कि क्या आंटी आज दुकान नहीं बंद करना है क्या? तो नहीं बेटा, मैं तुम्हारा ही वेट कर रही थी, लाइट जलाई रहती हूँ ना, तुम्हें जाने में दिक्कत नहीं होगी। वो एक छोटी सी चीज़ थी, लेकिन मुझे वो इतना टच किया उस चीज़ ने कि ये भी एक तरह का कोऑपरेशन ही है जो मुझे मिला, एक तरह का मेंटल सपोर्ट है जो मुझे मिला कि लोग, अच्छे लोग भी हमारे साथ हैं, सिर्फ बुरे लोग हमारे साथ नहीं हैं। अब ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम किन लोगों को साथ में लेकर के, किन लोगों की बातों को हम साथ में लेकर के चल रहे हैं।
अहाँ सब एकरा सब्सक्राइब करू, लाइक करू और जते से जते मैथिल छथि हुनका बीचमे शेयर करू। और नया नया प्रेरणादायक कहानी, बहुत सारा खिस्सा एतऽ अहाँके सुनय लए मिलत, तऽ बस बनल रहू।